हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जिन लोगों का बाल अभी अभी गिरना शुरू हुई हुआ है या कुछ दिनों से उनका बाल गिर गया है, कुछ बाल गिरे हैं, तो उन लोगों के लिए आज एक रेमेडी बताने वाले हैं, होम रेमेडी जो बिल्कुल बहुत ही कारगर है। अगर उसका वो यूज करते हैं दो से तीन महीना तक तो उनको जो हेयर फॉल हुआ है वो भी वापस आ जाएगा और हेयर फॉल हो रहा है वो तो रुक ही जाएगा। इसका तीन से चार बार यूज कीजिएगा तो हेयर फॉल रुकना शुरू हो जाएगा और इसको सप्ताह में तीन बार यूज करना है, है और इसका यूज करके आप हेयर फॉल को रोक सकते हैं और जो हेयर फॉल हो चुका है उसको भी ला सकते हैं। ये ये दो चीज़ से बनेगा ये रेमेडी। एक तो चाहिए हमको प्याज और दूसरा चाहिए जो ओढ़ौल होता है, जो हिबैकस होता है उसका लीफ। जैसे ये हो गया हमारा हिबैकस, ऐसा इसका होता है फूल, आप सबने देखा ही होगा, ऐसा फूल होता है। और इसका ये हमको फूल नहीं चाहिए, हमको इसका पत्ता चाहिए। ये पत्ता है इसका। और हमको क्या करना है कि जो प्याज होता है, प्याज का रस निकाल लेना है। प्याज का रस चाहिए तीन चम्मच और हिबैकस जो का लीफ है, पत्ता है जो उसका उसका रस चाहिए तीन चम्मच। दोनों को मिला देना है अच्छे से, दोनों को मिलाकर और अपने बालों के स्काल्प, जो बाल के जड़ है वहां पे मसाज करना है। स्काल्प में इसका मसाज करें तीन से चार मिनट और उसके बाद उसको पंद्रह से बीस मिनट तक ले रहने दे। पंद्रह से बीस मिनट रहने के बाद उसको धो लेना है। ये काम कैसे करता है इसके विषय में आप जानेंगे क्यों काम करता है। ओनियन जो होता है, जो प्याज होता है, उसमें सल्फर रहता है और सल्फर जो होता है वो कोलेजन जो होता है, कोलेजन हमारे स्काल्प में पाया जाता है, उसको बढ़ाता है, कोलेजन को बढ़ाता है। और वो कोलेजन जो सेल बनता है, सेल जो है उसको नया सेल बनाने में मदद करता है। इससे सल्फर मिल गया, सल्फर से कोलेजन बढ़ा, कोलेजन बढ़ने से सेल बढ़ा, सेल का निर्माण हुआ और उससे उसके कारण नया बाल आने लगता है। और दूसरा जो ये लीफ है, जो हिबैकस का पत्ता है, वो क्या करता है, इसमें विटामिन सी बहुत बड़ी मात्रा में रहता है। विटामिन सी है और एमिनो एसिड है। विटामिन सी बालों के लिए बहुत ज़रूरी है, स्काल्प के लिए ज़रूरी है। एमिनो एसिड है जो नोराइज करता है हमारे स्काल्प को, रूखा नहीं होने देता है। और एक इसमें पाया जाता है फ्लेमोनॉइड्स, जो क्या करता है, ब्लड सर्कुलेशन को तेज करता है। अगर इसका हम इस्तेमाल करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन भी तेज हो जाता है। अगर ब्लड सर्कुलेशन तेज होगा, बालों को ब्लड मिलेगा तो हेयर फॉल तो रुक ही जाएगा और नया बाल भी आने लगता है। तो इस तरीके से इसका यूज करें। इस फूल इस फूल का यूज नहीं करना है, केवल इस पत्ता का यूज करना है। इस पत्ते को ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसका जूस निकाल ले तीन से चार चम्मच, और उसी तरह से प्याज को कट करके उसका जूस निकाल ले तीन से चार चम्मच, दोनों समान मात्रा में मिलाकर उसको अच्छे से मिला ले और स्काल्प पे अच्छे से लगाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और इस तरह से इसको लगाना है, सप्ताह में तीन बार लगाना है।
आप तब तक लगाएं जब तक हेयर फॉल ना खत्म हो और जो बाल आपके पतले हैं तब तक उसको लगाते रहें, बाल मोटे भी हो जाएंगे और शाइनी रहेंगे, बाल गिरना तो खत्म हो ही जाएगा, नया बाल भी आने लगेंगे। ये उन लोगों के लिए खासकर बताया गया है जिनके बाल तुरंत गिरना शुरू हुए हैं, तो आप इसको लगाइए और आपको बहुत फायदा करेगा ये चीज़। ये किसी इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और कोई पैसा भी नहीं लग रहा है, इसको बनाकर ज़रूर लगाइए। Thank you. अगर मेरा द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें। Thank you.